So hello guys, welcome back to our We Trade Crypto channel. So guys, channel को सब्सक्राइब करके साइड वाले बेल आइकन को भी दबा देना। और हमारा गाइस हमारा एक telegram channel भी चैनल भी है, अगर आपने चेकआउट नहीं करा है तो आप चेकआउट भी कर सकते हो, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. यहाँ हम डेली बेसिस पे आपको सिग्नल्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। डेली बेसिस पे यहाँ चैट एन, चार्ट एनालिसिस होता है, मंथली एनालिसिस होता है और वीकली एनालिसिस होता है, और यहाँ पे सीधा हम पोस्ट करते हैं चार्ट्स को। तो आप telegram channel को भी चेकआउट कर सकते हो, link in the description. Alright guys, so welcome back to our We Trade Crypto channel. So guys basically आज की वीडियो हम कुछ ऐसे अच्छे खासे टॉप फोर ऐसे अच्छे खासे ऑल्ट कॉइन्स देखने वाले हैं जो कि एक अच्छी खासी मैसिव रैली देखने को मिल सकती है इन सब कॉइन्स के अंदर, ठीक है। तो बेसिकली जितने भी मैं कॉइन्स आपको बता रहा हूँ ना, ये अच्छा खासा परफॉर्म कर सकते हैं और आप इनको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर एडअप कर सकते हो इन सारे कॉइन्स को, ओके। तो सबसे पहले यार जो हमारा कॉइन है ना, उसका नाम है पैनकेक स्वैप। तो पैनकेक स्वैप बेसिकली इसका जो अभी प्राइस चल रहा है थ्री पॉइंट ट्वेंटी नाइन डॉलर्स के समथिंग चल रहा है। और सर्कुलेटिंग सप्लाई देखिए तो one sixty two point four millions के करीब केक सर्कुलेट हो रहे हैं इसकी सप्लाई के अंदर। और अगर इसकी सप्लाई देखें तो इसकी बेसिकली लिमिटेड सप्लाई है, अराउंड सेवेंटी सेवन फिफ्टी मिलियंस के करीब ऑल लिमिटेड सप्लाई इसकी, इससे ज़्यादा ये मार्केट के अंदर सप्लाई नहीं हो सकते। तो यार ये एक मार्केट के लिए एक अच्छी खासी पॉजिटिव न्यूज़ हो सकती है पैनकेक स्वैप के लिए। तो हम कह सकते हैं यार पैनकेक स्वैप जो प्रोजेक्ट है बेसिकली डीएफआई प्रोजेक्ट है ये, ओके। ऑडिट्स क्रिटिक पर ये बेसिकली लिस्टेड है, स्लो मिस्ट पर भी ये लिस्टेड है। कम्युनिटी देखिए तो इसके खुद की स्वयं से कम्युनिटी डिस्कशन पैनल है, क्या एक डिस्कशन पर है, मीडियम डॉट कॉम पर मिल जाएगा, ट्विटर पर है, रेडिट पर भी आपको देखने को मिल जाएगा। और इसकी खुद की एक मेन वेबसाइट है जिसका नाम है पैनकेक स्वैप, तो वहाँ से भी आप जाके इसको परचेज कर सकते हो इस कॉइन को, ओके। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन देखी जाए तो 534 मिलियन डॉलर्स के करीब का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और अगर हम इसका ट्रेडिंग व्यू पे टेक्निकल एनालिसिस करें तो पैनकेक आप देखोगे यार अपना अच्छा खासा एक सप्लाई एरिया और एक रेजिस्टेंस एरिया के बीच में ये अभी चल रहा है, ओके। तो हम बेसिकली यार अगर हम देखें इसको अपने ऑल टाइम हाई से मेजरिंग स्केल से, तो आप देखोगे यार अपने ये बेसिकली ऑल टाइम हाई से अराउंड हम कह सकते हैं कि 92.76% डाउन है। तो हम कह सकते हैं यार बेसिकली ये जो है ना, ये मार्केट में एक अच्छी खासी कंसोलिडेशन एरिया पकड़ सकता है ट्वेंटी पूरे होल 2023 के अंदर। 2024 के अंदर तो हमें रिकवरी सेक्शन देखने को मिलेगा जहाँ की जितने भी ये सारे कॉइन्स है एक अच्छा खासा परफॉर्म करने वाले हैं, ठीक है। तो हम बेसिकली इन सब कॉइन्स पे भी नज़र मार सकते हो। और जो ये कॉइन्स मैं बता रहा हूँ ना, आप ये अपनी बेसिकली अगर आप ये वीडियो मोबाइल में देख रहे हो तो वॉच लिस्ट में एडअप कर सकते हो, चाहे आप ये लैपटॉप में देख रहे हो कॉइन मार्केट कैप डेटा पे जाके इन सब कॉइन्स को आप बेसिकली अपनी वॉच लिस्ट में एडअप कर सकते हो और सिस्टमेटिकली वे में इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। बिकॉज 2023 जो है ना हमारा, इसके अंदर हमें बेसिकली होल जो ये साल देखने को मिलेगा मार्केट के लिए, बेसिकली ये एक कंसोलिडेशन पीरियड होने वाला है, ठीक है। तो आपको पता ही है यार कंसोलिडेशन एरिया, कंसोलिडेशन पीरियड क्यों होने वाला है, क्योंकि यार बिकॉज मार्केट में भी जो बेसिकली इन्फ्लेशन है वो बढ़ा हुआ है। तो basically all over world wide globally तो रिसेशन लग चुका है ऑल ओवर कंट्रीज के अंदर। तो आपको पता है रिसेशन में क्या होता है कि बेसिकली जब छः, बेसिकली सिक्स, बेसिकली सिक्स मंथ या फिर हम कह सकते हैं दो क्वार्टर्स में हमें बेसिकली किसी भी कंट्री की जीडीपी को हमें बेसिकली उसमें डिक्रीजमेंट देखने को मिले, तो हम कह सकते हैं वहाँ पे कि बेसिकली एक रिसेशन लग गया है। तो रिसेशन में बेसिकली होता है क्या है, रिसेशन में एक कंट्री में जो बेसिकली सेंट्रल बैंक होता है वो अपने इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ाता है, ठीक है। इंटरेस्ट रेट्स को वो बढ़ाएगा तो मार्केट के अंदर बेसिकली जो मनी सप्लाई है वो कंट्रोल में आएगा। तो मार्केट में अगर मनी सप्लाई कम होगी तो डिमांड भी कम होगी, अगर डिमांड कम होगी तो सीपीआई डेटा पॉजिटिव आएगा, और पॉजिटिव आएगा तो फिर हम कह सकते हैं मार्केट का जो बेसिकली रिकवरी सेशन है वो भी दूर नहीं है। तो हम कह सकते हैं 2024 में हमें रिकवरी सेक्शन देखने को मिल सकता है। बट अभी 2023 में यार सीपीआई अभी चल रहा है यूएस का 7.1, ओके। तो जब तक यार ये अराउंड समथिंग 2% के टारगेट तक मीट नहीं कर जाता, जो कि फेडरल रिजर्व के चेयरमैन ने जेरी पॉवेल ने ये बात कही गई है कि वो इन्फ्ले इंटरेस्ट रेट्स तब तक बढ़ाते रहेंगे जब तक सीपीआई डेटा हमारा 2% के टारगेट को मीट नहीं कर जाता, ठीक है। तो यही यार पता है सीपीआई पॉजिटिव आएगा तो मार्केट में हमें बुलिश मूवनेस दिखेगी, और, और फिर जो फेडरल रिजर्व है वो अपना इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाएगा तो मार्केट में हमें बेसिकली बियरनेस देखने को मिलेगी। तो ऑल ओवर तो हम कह सकते हैं यार बेसिक जो है ना मार्केट का ये कंसोलिडेशन फेज में ही निकलेगा, और कंसोलिडेशन फेज में एसआईपी करना बहुत एक अच्छी खासी आपके लिए अपॉर्चुनिटी बन सकती है, ओके। तो आप इसके अंदर एक अच्छी खासी पैनकेक स्वैप में भी बाइंग कर सकते हो, अच्छा खासा डीएफआई प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो आई होप आप इसके अंदर एक अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट करोगे डीएफआई कॉइन्स के अंदर। सो गाइस जो हमारा नेक्स्ट कॉइन है उसका नाम है स्टेक्स। तो स्टेक्स का भी मैं आपको बता देता हूँ कि स्टेक्स का अभी चल क्या रहा है। तो स्टेक्स जो हमारे नंबर 2 पर है, स्टेक्स का जो बेसिकली प्राइस है 0.21 सेंट्स डॉलर्स के करीब चल रहा है। सर्कुलेटिंग सप्लाई देखी जाए तो 135 बिलियन स्टेक्स सर्कुलेट हो रहे हैं और मैक्सिमम सप्लाई इसकी 1.8 बिलियंस की है, ठीक है। तो ज़्यादा यार इसकी सप्लाई रहनी गई है, तो इसके अंदर स्टेक्स में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, बिकॉज आने वाले टाइम पीरियड में जब भी इसके अंदर वेल्स देखेगी, इसको बाइंग करेगी, तो यार आपका तो आप सोच सकते हो कि 2024 के रिकवरी सेक्शन में आपको कितना एक अच्छा खासा ग्रोथ इसके अंदर देखने को मिल सकता है। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन भी मैंने बता दी है, two ninety seven point two ninety seven millions के करीब इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन चल रहा है। देन कम्युनिटी देखें तो इसका खुद का डिस्कशन पैनल है, ट्विटर पे आपको देखने को मिल जाएगा, रेडिट पे देखने को मिल जाएगा, ब्लॉग डॉट स्टेक्स डॉट को पे भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर हम बेसिकली इसका ट्रेडिंग व्यू पे टेक्निकल एनालिसिस करें स्टेक्स का तो आप देखोगे यार ये भी बहुत ज़्यादा आपको बेसिकली अपने डिमांड एरिया से भी ज़्यादा नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। बट यार इसके लिए भी मैंने एक थोड़ा सा मार्क कर देता हूँ इसका कहाँ तक ये जा सकता है नीचे। तो बेसिकली कंसोलिडेशन एरिया अगर मैं मार्क करूँ तो डिमांड एरिया तो अब बेसिकली ये सप्लाई एरिया इसका बन गया है, तो इसको हमें चेंज करना पड़ेगा because of <coughs> it's supply area, ठीक है, सप्लाई एरिया हो चुका है ये, तो हम इसको सप्लाई एरिया में कन्वर्ट कर देते हैं। ओके, तो बेसिकली यार गाइस यार अभी के मार्केट के अंदर ना जो सिचुएशन है स्टेक्स स्टेक्स की, ठीक है, जो भी ये Crypto है, तो इसके अंदर मैं आपको सप्लाई और बेसिकली इसका basically support and resistance area बता देता हूँ कि जहाँ की मार्केट इसके अंदर अब रहने वाली है। तो बेसिकली यार ये जो इसका रेजिस्टेंस रहेगा zero point forty four two cents के करीब रहेगा और जो बेसिकली सपोर्ट रहेगा वो zero point one thirty five के करीब रहने वाला है। तो आप इसके अंदर एक अच्छी खासी बाइंग बना सकते हो अपनी 2023 के अंदर, बिकॉज इसके अंदर बस बेसिकली यही होने वाला है, कंसोलिडेशन फेज होने वाला है ऑल ओवर मार्केट के लिए, ठीक है। तो बेसिकली अब आप इसके अंदर एक अच्छी खासी बाइंग कर सकते हो, स्टेक्स के अंदर भी आपको एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलेगी। सो गाइस जो यार हमारा नेक्स्ट कॉइन है बेसिकली उसका नाम है चेन लिंक। तो चेन लिंक भी यार एक अच्छा खासा कॉइन है, डीएफआई प्रोजेक्ट पर है, ये भी स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पर भी बेसिकली लिस्टेड है। तो चेन लिंक का जो अभी प्राइस चल रहा है फाइव पॉइंट एटी वन डॉलर्स के करीब चल रहा है, zero point seventy one percent up है। सर्कुलेटिंग सप्लाई देखें तो 507 मिलियन से करीब चेन लिंक सर्कुलेट हो रहे हैं इसकी सप्लाई। और मार्केट में पूरी अगर हम इसकी मैक्सिमम सप्लाई देखें तो अराउंड इसकी जो मैक्सिमम सप्लाई है वो वन बिलियन लिंक्स की सप्लाई है, जो कि ऑलरेडी हमारे 507 अराउंड 50% सप्लाई हो रही है मार्केट के अंदर। देन मार्केट कैपिटलाइजेशन देखी जाए तो 2.9 बिलियंस के करीब का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। वॉल्यूम देखी जाए तो 134 मिलियंस के करीब वॉल्यूम है इसका, ठीक है। तो कम्युनिटी देखी जाए तो इसका खुद का डिस्कशन पैनल है, मीडियम डॉट कॉम पर आपको देखने को मिल जाएगा, ब्लॉकचेन डॉट लिंक पे मिल जाएगा, ट्विटर पर है, रेडिट पर है, और Etherium की खुद की बेसिकली स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट पे ये बेसिकली लिस्टेड है। ओके, तो बेसिकली यार हम कह सकते हैं Etherium में तो हमें एक ब्राइट फ्यूचर है Etherium का, तो इस चेन लिंक में भी आप एक अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो अगर हम ट्रेडिंग व्यू पे इसका टेक्निकल एनालिसिस करें चेन लिंक का, तो आप देख सकते हो ये भी अपने सप्लाई और डिमांड एरिया के अंदर ही ये मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली इसका सपोर्ट, हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ही बता देता हूँ कि आप इसके अंदर ही अच्छी खासी तरीके से बाइंग कर सकते हो। तो जो बेसिकली इसकी सपोर्ट रहने वाला है वो फोर डॉलर्स के समथिंग फोर पॉइंट टू और फोर डॉलर्स के बीच में रहने वाला है, और जो इसका बेसिकली सप्लाई एरिया रहने वाला है वो fifteen point one six seven के बीच में रहने वाला है। तो हम कह सकते हैं मार्केट इस साल के अंदर जो बेसिकली, बेसिकली जो इन्फ्लेशन को बेसिकली टारगेट जो कम करने वाला जो ये साल है पूरा, ये हमें इसी एरिया के बीच में चेन लिंक की मार्केट देखने को मिलने वाली है, ठीक है। तो आप एक अच्छी खासी बाइंग कर सकते हो, बिकॉज इससे अगला जो साल होगा वो रिकवरी फेज होगा मार्केट के लिए, तो हम कह सकते हैं यार। और जो उससे अगला साल होगा तो उसमें कह सकते हैं हम ये सारे कॉइन्स अपना ऑल टाइम हाई बना सकते हैं, बिकॉज जितने भी बड़े मेजर इंस्टीट्यूशन है जैसे हमारे एफ आई आई हो गए, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, और मे बी डो और मे बी डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, तो वो यहाँ पे मार्केट में दोबारा एंट्री करेंगे। तो आप सोच सकते हो जब मार्केट में दोबारा एंट्री होगी तो हमें न्यू बुल रन देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर, ठीक है। तो बेसिकली यही है, जब नया बुल रन मार्केट में हमें देखने को मिलेगा तो आप सोच सकते हो कि 2023 में मैंने आपको कहाँ बाइंग एरिया बताया था और आज 2024 में कहाँ रिकवरी सेशन के बाद कहाँ मार्केट जा चुकी है। तो चेन लिंक में भी यार आप एक अच्छी खासी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो और ये कॉइन्स यार आप अपने बेसिकली लिस्ट कर सकते हो अपने कॉइन मार्केट कैप डेटा पे, ठीक है। ये सारे कॉइन जितने भी मैं बता रहा हूँ ना, ये आप अपने वॉच लिस्ट में एडअप कर सकते हो इन सारे कॉइन्स को। सो गाइस जो बेसिकली हमारा आ, कह सकते हैं टॉप फोर कॉइन का जो लास्ट कॉइन है वो है ट्रोन। तो ट्रोन भी यार एक अच्छा खासा कॉइन है, लेकिन इसकी जो यार एक नेगेटिव बात है ना कि इसकी जो सप्लाई है ना वो अनलिमिटेड है, ठीक है। पर तब भी <coughs> तब भी यार अच्छी खासी ग्रोथ तो आपको देगा ये, ठीक है। और ओवर तो यार इसने बहुत अच्छा खासा ही अपने बेसिकली इन्वेस्टर्स को अच्छी खासी ही ग्रोथ बना के दी है, ठीक है। तो बेसिकली ट्रोन का जो अभी प्राइस है zero point zero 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 point zero five two nine nine cents के करीब चल रहा है। कम्युनिटी देखी जाए तो इसका खुद का सी एम सी कम्युनिटी है, डिस्कशन पैनल है, मीडियम डॉट कॉम पर मिल जाएगा, ट्विटर पर है, रेडिट पे, B N B smart chain पर है और फोर बिलियंस के करीब का इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और अगर हम इसका ट्रेडिंग व्यू पर टेक्निकल एनालिसिस करें टी आर एक्स का, तो आप देखोगे ये भी एक अच्छा खासा यार बुल रन तो इसने भी पकड़ा हुआ है, बट इसमें जो है ना इसने बियर रन तो ज़्यादा पकड़ा नहीं है, जो कि एक पॉजिटिव बात है। तो यार हम कह सकते हैं कि जो नेक्स्ट बुल रन आएगा ना तो मार्केट में हमें बेसिकली ट्रोन की जो सप्लाई है ना वो तो यार हम कह सकते हैं लिमिटेड है, लेकिन जो डिमांड बढ़ेगी, डिमांड इसलिए बढ़ेगी क्योंकि जो मार्केट के अंदर बेसिकली किसी भी कंट्री के अंदर की जो मनी सप्लाई बढ़ेगी तो हम कह सकते हैं कि एक नया ऑल टाइम हाई बना सकता है ट्रोन भी, ठीक है। तो ट्रोन का भी मैं आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया बता देता हूँ जहाँ तक कि आप इसके अंदर बाइंग बना सकते हो इस पूरे एसआईपी करते वक्त 2023 के अंदर। तो बेसिकली जो इसका बेसिकली जो सब, सब रेजिस्टेंस एरिया होगा 0.09 के करीब रहने वाला है, 92 के करीब रहने वाला है, और <coughs> सपोर्ट रहेगा 0.049 के करीब। तो अगर आपको इसके बीच में ये मिल जाता है ना तो आप एक अच्छी खासी बाइंग बिठा सकते हो इसके अंदर यार, ठीक है, इस पूरे साल में, क्योंकि 2024 में हमें रिकवरी सेक्शन देखने को मिल रहा है जहाँ की मार्केट वापस से एक रिकवरी फेज में देखने को मिलेगी। ओके, तो यार वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, देन चैनल को सब्सक्राइब कर देना और telegram channel को चेकआउट करो, अच्छे खासे सिग्नल समूह आपके लिए डालते रहते हैं। तो वीडियो में इतना ही, ओके, गुड बाय।